हेलो दोस्तों, welcome back my channel knitting with sarita. आज मैं आपको इस वीडियो में ये diamond shape कैसे बनाते हैं वो बताने जा रही हूँ। ये स्लीव है, मैंने दो diamond shape बना रखे हैं। आप इसको पूरे sweater में भी बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। और मैं इसमें सिंपल लुक देना चाह रही हूँ, इसलिए मैंने दो बना रखे हैं। इसमें कैसे बनाते हैं इसको चलिए बताती हूँ। मैंने इसमें 45 फंदे डाल रखे हैं। मैं ये सात आठ साल के बच्चे के लिए बना रही हूँ, उसका ये बाजू का पार्ट है। अब मैं ये डिजाइन डालने जा रही हूँ। ये डायमंड मैंने सात फंदों का बना रखा है। आप चाहें तो इससे बड़ा भी बना सकते हैं और छोटा भी बना सकते हैं। अगर बड़ा बनाना हो तो नौ या ग्यारह फंदों का बना सकते हैं, उससे बड़ा भी बना सकते हैं। चलिए, मैंने सात फंदों का बना रखा है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सात फंदे ब्लैक कलर से बना लेंगे। सात फंदे ब्लैक के बना दिए सीधे सीधे। अब आठवें फंदे में हम व्हाइट कलर लगा रहे हैं। एक फंदा हम सीधा कर लेंगे। इसके बाद सात फंदे ब्लैक, दो, तीन। अब हम ये व्हाइट वाले धागे को आगे बढ़ाते जाएँगे। जैसे तीन फंदों या चार फंदे के बाद हम उसको आगे करते जाएँगे। सात फंदे हम ब्लैक ब्लैक के कर लेंगे, चार, छः, सात। फिर एक फंदा व्हाइट। यही हमने पूरे सिलाई में रिपीट करना है। सात फंदे ब्लैक के, एक फंदा व्हाइट, सात ब्लैक, एक व्हाइट। इस लाइन में पूरा यही रिपीट करना है। सेकंड रो है बैक साइड को। अब हम यहाँ उल्टा उल्टा बनाएँगे। ये जो हमने व्हाइट कर किया है फर्स्ट लाइन में, उसके दोनों साइड को हम एक एक फंदे व्हाइट कर लेंगे। इस व्हाइट को ब्लैक कर लेंगे। देखिए कैसे ये हम व्हाइट कर लेंगे। इस व्हाइट को ब्लैक करना है। इसके बाद एक फंदा और व्हाइट। ये देखिए, अब यहाँ पे व्हाइट है, इसके दोनों साइड को व्हाइट व्हाइट करना है, बीच में व्हाइट के ऊपर ब्लैक करना है हमको।
ब्लैक फंदे हम बनाएँगे तीन फंदे या चार फंदे तो व्हाइट धागे को आगे करना ना भूलें। ये देखिए, ये व्हाइट फंदा है। इससे पहले एक व्हाइट व्हाइट फंदे के ऊपर ब्लैक, इसके बाद एक व्हाइट। ये देखिए, यही पूरे रो में रिपीट होगा। तीन, चार, यानी पाँच फंदे बीच में ब्लैक होंगे। उसके बाद एक वाइट, एक ब्लैक, एक वाइट। पूरी रो यही रिपीट होगी। पाँच ब्लैक, एक वाइट, ब्लैक, वाइट। हम थर्ड रो में आ गए सीधे साइड को। इसमें क्या करना, फ़र्स्ट फंदा हमेशा सीधा निकालोगे, फिर उसके बाद दो, तीन, चार, फ़र्स्ट में चार है। अब हम इसमें भी ये व्हाइट फंदे के इस साइड को व्हाइट कर लेंगे, इस व्हाइट के इस साइड को व्हाइट कर लेंगे। जो पिछले सिलाई में हमने व्हाइट किए थे उसके ऊपर ब्लैक हो जाएँगे। देखिए कैसे यहाँ पे हम व्हाइट कर लेंगे। एक व्हाइट आ गया, इसके ऊपर ब्लैक, एक, दो, तीन फंदे ब्लैक के हो जाएँगे अभी। उसके बाद एक वाइट। ये देखिए, यही रिपीट होगा इस लाइन में। एक, दो, तीन वाइट, तीन ब्लैक, एक वाइट, एक, दो, तीन, तीन ब्लैक और एक वाइट। पूरी रो हम ऐसे ही करेंगे, तीन ब्लैक एक वाइट। फोर्थ रो है बैक साइड को, इसमें भी ये वाइट है, वाइट से पहले हम वाइट कर लेंगे, वाइट के ऊपर ब्लैक कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हमारे पाँच फंदे ब्लैक हो जाएँगे, एक वाइट होगा, एक ब्लैक, एक वाइट।
यही रिपीट होगा, पाँच फंदे ब्लैक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, वाइट, ब्लैक एंड वाइट, पाँच ब्लैक, वाइट, ब्लैक, वाइट, ये तीन, फिर पाँच, वही रिपीट हो रहा है, पाँच फंदे ब्लैक, वाइट, ब्लैक, वाइट। अभी पूरी रो ऐसे ही करेंगे, पाँच फंदे black, white, black, white. Four row complete हो गए। देखिए हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। अब फिफ्थ रो है। सबसे पहले हम ब्लैक कलर से दो, तीन, ये देखिए यहाँ तक कर लेंगे। जो व्हाइट फंदा हमारा ऑलरेडी है पहले सिलाई से, उसके पहले वाला फंदा इस बार हम इसको व्हाइट कर लेंगे। ये देखिए इसको व्हाइट कर लिया, इसको ब्लैक कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी सात फंदे अब हमारे ब्लैक हो जाएँगे। उसके बाद व्हाइट, एक, दो, तीन, अब हम व्हाइट कलर के इसको आगे कर लेंगे। चार, पाँच, छ, सात। अब हम इसको ब्लैक कर, ये व्हाइट कर लेंगे। सात फंदों के बाद एक व्हाइट। अब सात फंदे ब्लैक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, फिर वाइट। पूरी रो में ऐसे ही रिपीट कर लेंगे। फिफ्थ रो है, सात ब्लैक, एक वाइट। पाँच रो कंप्लीट हो गए। अब हमारा से ये देखिए, ये diamond शेप आधा बन गया है। अब हमें क्या करना है, ये इधर को आएगा और यहाँ से इधर को, यहाँ पे मिल जाएँगे, ऐसे diamond शेप बनेगा। क्योंकि जब सात फंदे बीच में आ जाते हैं तो फिर हमें यहाँ को टर्न होना है। ये इधर को टर्न होगा, ये इधर को टर्न। कैसे देखिए, फ़र्स्ट फंदा निकाल लेंगे, ये वाइट है, इसको हम अभी वाइट कर लेंगे। यहाँ नहीं जाएँगे, अब हम इधर को आ जाएँगे। इसको हम वाइट को ब्लैक कर लेंगे। इससे पहले अब इस साइड को आना है तो हम यहाँ पे अब एक वाइट कर लेंगे। ये ब्लैक, ये वाइट पहले था, अब इधर इधर को हम आ जाएँगे और इस साइड से इधर को हो जाएगा अभी। देखना कैसे, एक, दो, तीन, यानी पाँच फंदे अब हमारे ब्लैक हो जाएँगे। तीन, चार, पाँच। ये वाइट है, इससे पहले अभी तक हम इधर को जा रहे थे, अब हम इधर को आएँगे। पहले हम वाइट कर लेंगे। वाइट के बाद एक ब्लैक कर लिया, अब हमारा यहाँ पे वाइट होगा। ये देखिए, ऐसे दिखा देती हूँ। ये वाला शेप इधर को जाएगा और ये इधर को आएगा, ऐसे। तो देखिए, एक वाइट कर लिया, उसके बाद एक ब्लैक और फिर वाइट, फिर पाँच फंदे ब्लैक, एक, दो, तीन, तीन के बाद धागा आगे कर लेके वाइट वाला, चार, पाँच। पाँच के बाद हम ये जो एक फंदा है हमारा वाइट है अभी, इसके दोनों साइड को एक एक फंदा हम वाइट कर लेंगे, इस वाइट को ब्लैक कर लेंगे। पाँच फंदे के बाद हम एक वाइट, ब्लैक और वाइट, यही रो पूरे रो में रिपीट होगा। पाँच ब्लैक, एक वाइट। ये देखिए, सिंपल से ऐसे ध्यान रखना, जो एक फंदा हमारा वाइट है उसके दोनों साइड को एक एक फंदा वाइट होगा, वाइट के ऊपर ब्लैक हो जाएगा और पाँच फंदे ब्लैक होंगे। पाँच ब्लैक, वाइट, ब्लैक, वाइट, पूरे रो में यही रिपीट होगा। सिक्स रो कंप्लीट हो गए, अब सेवन रो में हम आ गए। अब देखिए क्या करना है इसमें, जो वाइट है उनके एक इस साइड, एक इस साइड वाइट कर लेंगे और जो पहले वाइट है उनको ब्लैक कर लेंगे। फर्स्ट फंदा हम सीधे निकाल लेंगे, एक फंदा वाइट ब्लैक, अब वाइट है, वाइट से पहले हम एक वाइट कर लेंगे, वाइट के ऊपर ब्लैक। एक, दो, तीन। तीन फंदे हमारे ब्लैक हो जाएँगे, अब वाइट हो जाएगा। तीन ब्लैक, एक, दो, तीन, एक वाइट। यही पूरी रो रिपीट कर लेंगे। तीन ब्लैक, तीन, एक वाइट, तीन ब्लैक, एक वाइट, पूरी रो हम यही रिपीट करेंगे। ये देखिए डायमंड बन रहा है, आधा बन गया हमारा ये, ऐसे इधर को जा रहा है, यहाँ पे मिलेगा। एट्थ रो पे हम आ गए, बैक साइड है। ये देखिए हम पहले ब्लैक कर लेंगे, ये वाइट है हमारा, वाइट को हम ब्लैक कर लेंगे। इस साइड को आ रहे हैं हम सीधे, तो वाइट के बाद हम एक वाइट कर लेंगे इस सिलाई में। ये देखिए हम इधर को आ रहे हैं, एक ब्लैक, और इस साइड से हम इधर को आ रहे हैं तो यहाँ पे ब्लैक, यहाँ पे वाइट कर लेंगे। वाइट, ब्लैक, वाइट, इस वाइट के ऊपर ब्लैक करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए ये वाली रो इधर आ रही, ये रो यहाँ आ रही। तो फाइव ब्लैक करने के बाद हम एक वाइट, फिर एक ब्लैक, फिर एक वाइट, यही हमें पूरी रो में रिपीट करना है। फाइव ब्लैक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पे वाइट कर लेंगे। ये देखिए ये रो यहाँ आ रही, ये रो इधर जा रही। ये देखिए यहाँ से देखिए ये यहाँ आ रहा है, ये रो यहाँ आ रहा है, तो इससे पहले हम वाइट कर लेंगे। वाइट, एक ब्लैक और एक वाइट, पूरी रो यही कंप्लीट रिपीट करेंगे। एट रो कंप्लीट हो गए। अब हम नाइन्थ रो में आ गए। इसमें देखिए अब ये डायमंड हमारा कंप्लीट होने वाला है। ये देखिए इस सिलाई में, नौवीं सिलाई में हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा और एक आधा डायमंड हमारा ये बन जाएगा, ये कंप्लीट और ये आधा बन जाएगा। देखिए इसको ले लेते हैं। इससे पहले हम वाइट कर लेंगे।
अब हम सात फंदे हम ब्लैक कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार। चार के बाद हम वाइट वाले धागे को आगे कर लेंगे। पाँच, छ, ये देखिए सात। अब हमारा जो यहाँ पे एक बचा है ब्लैक, ये देखिए, जैसे यहाँ पे एक ब्लैक बचा है तो यहाँ पे अभी वाइट हो जाएगा और सारे ब्लैक हो जाएँगे। ये एक यहाँ पे ये वाइट हो जाएगा और सारे ब्लैक हो जाएँगे। सात फंदे ब्लैक, अब एक वाइट, सात ब्लैक, एक वाइट। पूरी रो यही रिपीट करेंगे। ये हमारे नाइन्थ रो है सीधे साइड को। नौ रो हमारे कंप्लीट हो गए। देखिए, नौ रो में एक हमारा diamond shape कंप्लीट हो गया। ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया। अब हमारा इन दोनों के बीच में एक डायमंड और बनेगा। आधा बन गया, आधा और बनाना है हमको। अब नेक्स्ट हम बैक साइड को क्या करेंगे, देखिए। अब क्या, यहाँ पे एक फंदा व्हाइट का है जो इन दोनों के, इस दोनों साइड को हम एक एक व्हाइट कर लेंगे, इस व्हाइट को हम ब्लैक कर लेंगे। सेम ये रिपीट होगा दोबारा। देखिए बताती हूँ। ब्लैक फंदे हम पहले बना लेंगे। ये व्हाइट है, इन दोनों दोनों साइड को एक एक हम व्हाइट कर लेंगे। व्हाइट को ब्लैक कर लेंगे। ये देखिए, सेम इसमें भी रिपीट होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये व्हाइट है, इसके दोनों साइड को हम व्हाइट कर लेंगे, इस व्हाइट को ब्लैक कर लेंगे। व्हाइट, ब्लैक और व्हाइट। फिर हम पांच फंदे ब्लैक कर लेंगे, फिर सेम यही रिपीट होगा पूरी रो में। अब हम सीधे साइड को आ गए। देखिए ये वाला हमारा यहाँ पे ज़्यादा फंदे हैं नहीं, तो हम इसको यहाँ पे ले जाएंगे, ये इसको इधर ले आएंगे, ऐसे बंद होगा ये। देखिए ये ब्लैक फंदों को सीधे बना लेंगे हम, वाइट फंदे को भी हम ब्लैक बना लेंगे। इससे पहले हम, क्योंकि ये इधर को आ रहा है ये लाइन, तो हम इसको वाइट कर लेंगे। अब हम तीन फंदे ब्लैक, एक, दो, तीन, फिर वाइट। इस रो में यही रिपीट होगा, तीन ब्लैक, एक वाइट, अब तीन ब्लैक, एक, दो, तीन, अब एक वाइट, तीन ब्लैक, फिर उसके बाद एक वाइट। पूरी रो हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे, तीन ब्लैक, एक वाइट। अब हम बैक साइड को आ गए। अब इसमें एक बात और, मैं इसको ये बाजू बना रही हूँ तो मैं हर छः छः सिलाई में दोनों साइड को एक एक फंदा बढ़ा लूँगी। ये देखिए, क्योंकि स्लीव बनाते हुए हम चौड़ा चौड़ा बनाते जाते हैं। एक फंदा मैंने यहाँ पे बढ़ा लिया अभी। अब दूसरे साइड को भी एक फंदा बढ़ा लूँगी मैं। ये वाइट के ऊपर हम यहाँ देख लें कि लाइन कहाँ जा रही, ये लाइन इधर को आ रही, तो हम यहाँ पे हम वाइट कर लेंगे। ये देखिए, क्योंकि ये लाइन इधर को आ रही है अभी। अब पांच फंदे हमारे ब्लैक हो जाएंगे बीच में, दो, तीन, चार, पाँच। ये वाइट से इधर को, ये लाइन हमारी इधर को आ रही, तो हम यहाँ पे वाइट कर लेंगे। एक ब्लैक, ये लाइन इधर को आ रही, तो हम यहाँ पे वाइट। यानी इस रो में हमने पांच ब्लैक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर उसके बाद हमें वाइट, एक ब्लैक और एक वाइट, यही रिपीट करना है। पांच ब्लैक, वाइट, ब्लैक, वाइट, फिर सेम रिपीट, पूरी रो में यही रिपीट करना है।
अब हम सीधे साइड को आगे। अब हमारा इस रो में सीधे साइड को जब हम बनाएँगे तो ये डायमंड भी पूरा होने वाला है। देखिए, यहाँ पे एक ही फंदा है, जो दो व्हाइट के बीच में एक फंदा बचा है, इसको हम व्हाइट कर लेंगे। ये देखिए, इसको व्हाइट कर लेंगे और सात फंदे हमारे ब्लैक हो जाएँगे अभी। ये वाला डायमंड हमारा पूरा हो जाएगा। इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर भी मैंने एक फंदा बढ़ा लिया। ये देखिए, इन दोनों के बीच में जो हमारा ब्लैक है, उसको हम व्हाइट कर लेंगे। और हमारे सात फंदे ब्लैक हो जाएँगे अभी। जब हमारा डायमंड पूरा हो जाता है तो जब हमने फ़र्स्ट में सात फंदे किए थे, एक फंदा हमने व्हाइट किया था, वैसे ही लास्ट में आना चाहिए जब हमारा डायमंड से पूरा हो जाता है। तीन, चार, पाँच, छ, सात, फिर वाइट। ऐसे ही हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए हमारे दो डायमंड कंप्लीट हो गए, एक ये है और इन दोनों के बीच में एक ये डायमंड है और ये डायमंड हमारा हाफ़ बन गया है। देखिए इसके ऊपर जो डायमंड बनेगा अभी वो हाफ़ बन गया। अब हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। ये इसके ऊपर जो ये हाफ़ बना है इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए ये कंप्लीट होगा तो हमारा ये वाला जो लाइन है ऐसे इधर को आएगा और ये इधर को आएगा, तब ये दोनों यहाँ पे मिलेंगे ऐसे, ये यहाँ को जाएगा, ये इधर को आएगा। तो हम वाइट जो फंदा बना रहे वाइट से हम इधर को आएँगे अब, और इस साइड से यहाँ को आएँगे। एक बताती हूँ आपको, ये ये वाइट को हम ब्लैक कर लेंगे, इससे इस साइड को हम वाइट कर लेंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये है, इससे पहले हमारा वाइट आ जाएगा।
दिखा लेती हूँ आपको। ये देखिए, ये वाला लाइन इधर को, ये इधर को आएगा। ऐसे ही हम एक डायमंड, इस डायमंड को कंप्लीट कर लेते हैं। फिर आपको बताती हूँ। वही रिपीट करना है बार बार फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये वाला डायमंड भी कंप्लीट कर लिया। मैंने एक, दो, ऐसे दो बन गए और एक बीच में बना है। तीन डायमंड कंप्लीट कर लिए। ऐसे ही मैं इतना ही लुक देना चाह रही हूँ। मैंने ये देखिए दूसरे स्लिप में भी इतना ही डाल रखा है। आप चाहो तो इसको पूरे sweater में बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। ये देखिए, और मैं आपको दिखाती हूँ। ये मेरा पीछे का पार्ट है, sweater का पीछे का पार्ट है। इसमें भी मैंने बॉर्डर के बाद इतना ही डायमंड करा है, तीन डायमंड बना रखे हैं और इसको सिंपल बना रखा है, सिंपल लुक देने के लिए। तो फ्रेंड, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये पैटर्न आपको कैसा लगा, मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसको शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे वीडियोज आप तक पहुँचे। Thanks for watching.